अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग में इंटरेस्टेड हो, अगर आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर वैलोरेंट जैसी गेम्स स्ट्रीम करना चाहते हो और आपके माइंड में है कि आपकी स्ट्रीम को और ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इन सभी चीज़ों का एक ही आंसर है, फेस कैम।
है।
देखो, एम ज़रूरी है, सभी आपको यही बोलेंगे कि अपने एम के ऊपर काम करो और उस चक्कर में शायद आप महंगे महंगे पेरिफेरल भी खरीद लो जैसे लॉजिटेक का जी फाइव ओ टू, और बाद में आपको पता चले कि आप जो मर्जी कर लो वो एम इम्प्रूव नहीं होने वाला क्योंकि आप एक गेम पर टिकते ही नहीं। खैर, इस कंडीशन में भी फेस कैम एक ऐसी चीज है कि चाहे आप कोई भी गेम स्ट्रीम करो, फेस कैम आपको हर कंडीशन में हेल्प करेगा।
फिर
चाहे आप एफ पी एस गेम ना भी स्ट्रीम करो, अगर आपका जो भी कंटेंट है यूट्यूब के ऊपर वो एंटरटेनिंग है तो वो बिना फेस कैम के भी एंटरटेनिंग हो सकता है। लेकिन कंपटीशन भाई आजकल यूट्यूब पर या किसी भी प्लेटफॉर्म की बात कर लो वहां पर बहुत ज्यादा है। सो, इसी वजह से यूनिक होने के चक्कर में फेस कैम ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये आपको एक एज they देता है उन लोगों से जो बिना फेस कैम के लाइव स्ट्रीम करते हैं, बिना फेस कैम के गेम प्ले वगैरह बनाते हैं। तो ये तो हो गया कि फेस कैम जरूरी है, लेकिन फेस कैम लगाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा?
हैं।
हमें आ, कोई वेबकैम खरीदना पड़ेगा या हम किसी डी एस एल आर से फेस कैम करें। Because आपने मोस्टली देखा होगा कि काफी बड़े स्ट्रीमर डी एस एल आर use करते हैं अपने फेस कैम के लिए, या फिर काफी महंगे महंगे वेबकैम यूज करते हैं जैसे कि लॉजिटेक का C nine twenty two pro, जो कि लगभग आपको नौ दस हजार के बीच पड़ेगा अगर उस पर सेल हो। बिना सेल के वो आपको बारह तेरह हजार में ही मिलेगा। तो डी एस एल आर तो दूर की बात है, इनिशियली किसी के बजट में शायद C nine twenty two Pro भी नहीं आता हो। तो ऐसे में क्या हम सस्ते वेबकैम की ओर जा सकते हैं? तो इसका आंसर होगा हाँ, हम सस्ते वेबकैम भी खरीद सकते हैं। मैंने भी सस्ता वेबकैम ही खरीदा था। मेरे चैनल की नब्बे परसेंट जो वीडियोस हैं वो मैंने वेबकैम से रिकॉर्ड कर रखी हैं और सभी लोग एक ही क्वेश्चन पूछते थे कि भाई कौन सा वेबकैम यूज करते हो। मैं बताना चाहता हूं कि मैं यार सबसे चीपेस्ट वेबकैम जो लॉजिटेक की तरफ से आता है वो यूज कर रहा था अभी तक, जो है सी टू सेवेंटी। इसका बॉक्स भी काफी ज्यादा सिंपल ही है। बॉक्स में आपको वेबकैम मिलता है और वेबकैम के साथ इसकी भी जन्म पत्री मिल जाती है। ऑब्वियसली वो चीजें हम बिल्कुल भी नहीं पढ़ेंगे, लेकिन इसकी सबसे अच्छी बात है कि ये प्लग एंड प्ले है। आप जस्ट प्लग करो, ओ बी एस ओपन करो, वहां पर अपना वीडियो सोर्स सेलेक्ट करो और आपका वेबकैम ऑन हो जाएगा। तो मैं इस वेबकैम को लगभग दो साल से यूज कर रहा हूं। मेरे ख्याल से दो साल शायद हो गए होंगे या होने वाले होंगे। और ये एक लॉन्ग टर्म रिव्यू मानकर ही आप चल सकते हो। और लॉन्ग टर्म रिव्यू का ना सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि आपको उस प्रोडक्ट के बारे में सारी की सारी अच्छी चीजें और उस प्रोडक्ट की सारी की सारी बुरी चीजें पता चल जाती हैं। और इतना लंबा टाइम कोई भी प्रोडक्ट यूज करने पर आपको पता चल जाता है कि उस चीज को एक्चुअल में अच्छे से यूज कैसे करना है। और मैं समझाता हूं कि मैं ये बातें क्यों कर रहा हूं, because जब आप इस वेबकैम को अपने पीसी के साथ अटैच करोगे, आप इसे ऑन करोगे, सबसे पहली चीज़ जो आप नोटिस करोगे इसको ऑन करते साथ ही वो होगी इसकी सबसे घटिया क्वालिटी। I mean दबा के घटिया क्वालिटी आपको मिलेगी इसकी स्ट्रीम में। बहुत ज़्यादा आपको लैग फील होगा, आपको ऐसा लगेगा कि जो इसकी स्ट्रीम जा रही है आपके पीसी पर वो फिफ्टीन एफ पी एस पर जा रही है। और ये चीज़ ना भाई हर एक वेबकैम के लिए अप्लाई होती है, ये इसका केस नहीं है। आप चाहे कोई भी वेबकैम ले लो, आ, सभी ऑटो सेटिंग्स पर बहुत घटिया परफॉर्म करते हैं। ऑटो सेटिंग पर ना जो आपका एक्सपोजर होता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, because in webcam को रोशनी चाहिए अच्छे से ऑपरेट करने के लिए। लेकिन चाहे आपके रूम में कितनी भी लाइट हो, इन वेबकैम को बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता, ये घटिया परफॉर्म ही करेंगे। इसी वजह से कोई भी वेबकैम हो, चाहे C nine twenty two pro ही क्यों ना हो, ऑटो पर वो अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा। उसका सबसे बेस्ट ऑप्शन है कि आप उसको मैन्युअली उसकी सेटिंग्स जो होती हैं उसको एडजस्ट करो। और जब आप इन सेटिंग्स के साथ मैन्युअली खेलना शुरू कर देते हो, आपको पता चलेगा कि भाई ये वेबकैम की क्वालिटी टॉप नॉच है। आई I mean mean, मैंने इसकी सेवन ट्वेंटी पी वाली रिकॉर्डिंग को टेन एटी पर यूट्यूब पर पब्लिश किया है और किसी को कुछ भी ऐसा नहीं लगा कि इसकी क्वालिटी घटिया है। इस वेबकैम की हेल्प से मैंने काफ़ी ज़्यादा लंबी स्ट्रीम करी है। मतलब कुछ स्ट्रीम तो ऐसी थी जहां पर आठ आठ घंटे लगातार ये वेबकैम ऑन रहता था। और चाहे स्ट्रीम कितनी भी लंबी हो जाए, ओवरहीटिंग का इशू मैंने आज तक इस वेबकैम के साथ एक्सपीरियंस नहीं किया। हाँ, ये थोड़ा बहुत वार्म ज़रूर हो जाता है, लेकिन हम उसे ओवरहीटिंग का इशू नहीं मानेंगे। इतना लंबा टाइम अगर आप अपने मोबाइल के कैमरा को भी ओपन करके रख लोगे तो भाई वो भी ओवरहीट होना शुरू हो जाएगा। लेकिन इस वेबकैम के साथ ऐसी कोई भी प्रॉब्लम आप फेस नहीं करोगे, तो चाहे आपकी लाइव स्ट्रीम जितनी भी लंबी हो जाए। अगर आप किसी भी वेबकैम को मोबाइल से कंपेयर करोगे तो भाई मोबाइल का काफ़ी ज़्यादा झंझट होता है। चाहे फिर आप कोई भी ड्रॉइड कैम जैसी एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके उसको अपने पीसी के साथ कनेक्ट करके लाइव स्ट्रीम करने का सोच रहे हो तो वहाँ पर आपको डिले मिलेगा ही मिलेगा और ऑडियो में भी डिले आपकी हो सकता है। और इसी वजह से जो वेबकैम है वो पॉपुलर भी है। मतलब वेबकैम में आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना होता, आपकी जो भी फीड आपके पीसी में जाएगी उसमें बिल्कुल भी डिले नहीं होगा। इससे ऊपर के भी ऑप्शन है जो इससे थोड़े से ऑब्वियसली एक्सपेंसिव भी होंगे, लेकिन अब मेरे हिसाब से उनको लेने की बजाय फिर अगर आप बिल्कुल अच्छे वाला ही लो जैसे कि C nine two two pro, तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, because वहाँ पर आप काफ़ी अच्छा कंटेंट क्रिएट कर सकोगे। अगर आप वो नहीं ले सकते तो जितने भी बीच के ऑप्शन आते हैं वो भी लेने का कुछ ज़्यादा सेंस नहीं बनता, because quality में आपको इतना ज़्यादा कुछ इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा। वेबकैम की माइक की क्वालिटी इसकी अच्छी नहीं है, प्लस जब आप माइक में कुछ बोलते भी हो तो भी ऐसा साउंड आता है जैसे आप काफ़ी दूर बैठे हो।
This is a mic quality test. One two three, one two three, one two का four, four two का one.
Mic तो एक्सटर्नल आपको लेना ही पड़ेगा। कलर के मामले में ये वेबकैम मैं ओके कहूँगा, मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि यार ये बहुत अच्छे कलर प्रोड्यूस करता है, लेकिन मोस्ट ऑफ the time इसके जो कलर होते हैं वो काफ़ी सही होते हैं, ऑन the point होते हैं। किसी किसी पॉइंट पर मुझे ये मेरे मोबाइल की क्वालिटी से भी ज़्यादा अच्छा लगता है और अगर आप इसे जस्ट streaming के लिए यूज़ करना चाहते हो तो ये परफेक्ट है। ऑब्वियसली ये बजट सेगमेंट में आने वाला वेबकैम है तो इसका जो फील्ड ऑफ व्यू है वो काफ़ी लिमिटेड है, सिक्सटी डिग्री आपको मैक्सिमम इसका फील्ड ऑफ व्यू देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर इस वेबकैम की प्लेसमेंट अच्छी हो तो आपको मोर देन इनफ इंफॉर्मेशन मिल जाएगी आपके जो फेस कैम है उसमें फिल करने के लिए। ये maximum seven twenty P up to thirty F P S तक ही सपोर्ट करता है, इससे ज़्यादा नहीं जा सकते। लेकिन अगर आप live stream sixty F P S पर भी करते हो तो भी कोई ऐसा फर्क दिखाई नहीं देगा, आपको बिल्कुल भी लैग महसूस नहीं होगा। खैर हमेशा की तरह इस वेबकैम का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आप चाहो तो वहां से जाकर परचेज कर सकते हो। एक पॉइंट था जब इसी वेबकैम का प्राइस फोर थाउजेंड के करीब हो गया था जब ये लॉकडाउन शुरू हुआ, because सभी लोगों ने इसे परचेज करना शुरू कर दिया था अपने वर्क फ्रॉम होम सेटअप के लिए, तो इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी। लेकिन अभी इसका प्राइस फिर से नॉर्मल होते जा रहा है। जब मैंने इसे परचेज किया था तो मैंने इसे सेवनटीन हंड्रेड में परचेज किया था, लेकिन अभी फिलहाल जो अमेज़न पर इसका प्राइस चल रहा है वो दो हज़ार के अराउंड है। मेरे हिसाब से वो प्राइस काफ़ी ज़्यादा सही है और हाँ, ये प्रोडक्ट भी अपने प्राइस को बहुत अच्छे तरीके से जस्टिफाई करता है। मुझे दो साल हो गए हैं इसको यूज़ करते हुए और मुझे एज it is कोई भी इस वेबकैम के साथ प्रॉब्लम नहीं हुई। I hope कि इस वेबकैम के रिगार्डिंग या ओवरऑल किसी भी फेस कैम के रिगार्डिंग आपके जितने भी क्वेश्चन होंगे इस वीडियो से क्लियर हो जाएंगे। और अगर ऐसा होता है मेक श्योर वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर देना। मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, पीस आउट।